शर्म आ रहे है न मैने लिखा था मुझे लगा कि ये यह पूरुष ने नहीं जीता है और इस पर लिखा जाएगे तब मैने लिखा था कि शर्मा रहे है न उस समाज को जिसने उसके जन्म पर खुलकर जशन नहीं मनाया शर्म आ रही है ना उस पिता को उसके होने पर जिसने एक दिया कम जलाया शर्म आ रही है ना उन रास्तों उन रस्मों को उन रिवाजों को उन बेडियों को उन दर्वाजों को शर्म आ रही है ना उन बुजर्गों को जिन्होंने उसके अस्तित को सिर्फ अंधेरे से चोड़ा शर्म आ रही है ना उन दुपट्टों को उन लिबासों को जिन्होंने उसे अंदर से तोड़ा शर्म आ रही है ना स्कूलों को दफ्तरों को शर्म आ रही है ना स्कूलों को दफ्तरों को रास्तों को मनजिलों को शर्म आ रही है ना उन शब्दों को उन गीतों को जिन्होंने उसे कभी शरीर से ज्यादा नहीं समझा शर्म आ रही है ना राजनीती को धर्म को जहां पर बार बार अपमानित हुए उसके स्वपन शर्म आ रही है ना खबरों को, मिसालों को, दिवारों को, भालों को शर्म आनी चाहिए शर्म आनी चाहिए ऐसे हर विचार को शर्म आनी चाहिए जिसने पंक काटे थे उसके शर्म आनी चाहिए ऐसे हर ख्याल को शर्म आनी चाहिए जिसने रोका था उसे आस्मान की तरफ देखने से शर्म आनी चाहिए शायद हम सब को क्योंकि जब मुठी में सूरज लिए नन्नी सी बिटिया सामने खड़ी थी तब हम उसकी उंगलियों से चलकती रोश्णी नहीं उसका लड़की होना देख रहे थे उसकी मुठी में था आने वाला कल और हम सब देख रहे थे मटमेला आज पर सूरज को तो दूप खिलाना था बेटी को तो सवेरा लाना था और सुबह हो कर रही क्या वाद जब हम कोई खास वज़ा है ये जुडाव जो हम देखते हैं ऐसे मौकों पर रसून जी की तरफ से पता नहीं देखिए वही बात की कविता को डाइसेक्ट करते हैं तो लगता है कि क्यों लिखी गई क्या वजह थी कहां से उत्स है कहां से मूल है उसका उत्पत्ति कहां से हुई उन चीजों में जो आलोचक हैं जो एनलेटिक्स वाले लोग हैं वो पढ़ें कभी का तो काम ह जब उसके अंदर एक भावोद्वेलन होता है तो उसे अभिव्यक्ति दे उसे लोगों के सामने प्रस्तुत करें और उस मॉमेंट में अपने को खो जाने दे उसको अनुभूत करें वह आपका अनुभूत सत्य है तो उसमें एक लिखा था कि लक्ष धूड़ते हैं तो यह पलकी गरिमा पर जिनका थोड़ा भी अधिकार नहीं है इस क्षण की गोलाई देखो आसमान पर लुड़क रही है नारंगी तरुनाई देखो दूर ख्षितिच पर बिखर रही है पक्ष धूडते हैं वे जिनको जीवन ये स्विकार नहीं है लक्ष धूडते हैं वे जिनको वरतमान से प्यार नहीं है नाप नाप के पीने वालों जीवन का आप मान न करना नाप नाप के पीने वालों जीवन का आप मान न करना पल-पल लेखा जोखा वालों गनित पे यूँ अभिवान न करना नपे तुले वे ही हैं जिनकी बाहों में संसार नहीं है लक्ष ढूडते हैं वे जिनको वर्तमान से प्यार रही है जिन्दा डूबे डूबे रहते मृत शरीर तैरा करते है उतले उतले चप चप करते गोता खोर सुखी रहते है स्वप्न वही जो नींद उड़ा दे वरना उसमें धार नहीं है लक्ष ढूडते हैं वे जिनको वर्तमान से प्यार नहीं है कहां पहुचने की जल्दी है कहां पहुचने की जल्दी है निर्त भरो इस खाली पन में किसे दिखाना तुम ही हो बस गीत रचो इस घायल मन में पीलो बरस रहा है सावन ये सावन लाचार नहीं है लक्ष धूंटते हैं वे जिनको वर्तमान से प्यार नहीं कहीं तुम्हारी चिंताओं की पूंजी गठरी ना बन जाए कहीं तुम्हारे माथे का बल शकल का हिस्सा ना बन जाए जिस मन में उत्सव होता है वहां कभी भी हार नहीं है लक्ष धूडते हैं वे जिनको वरतमान से प्यार नहीं है इस पल की गरिमा पर जिनका थोड़ा भी अथिकार नहीं लेकिन कभी क्या आपने कोई लक्ष नहीं ढूडा क्या बॉलिवुड के लिए लिखना और अलग से अपने मन में जो भी विशय है जो परिशान कर रहा है उस पर लिखना कभी आड़े आया एक दूसरे क्यामने सामने आया देखिए आप हमेशा एक साम में ढूडते हैं एक सिंक्रोनाइजेशन लुकिंग फॉर सम्थिंग विच इस गोई तो रेजनेट जो आप चाह रहे हैं और वो फिल्मेकर चाह रहा है अगर उनके बीच एक साम में मिल जाता है तो आपको प्रोजेक्ट अच्छा लगने लगता है तारे समी पर मैं जब लिख रहा था मेरी छोटी सी बेटी थी दो साल की और उस वक्त मुझे ऐसा लगा कि इसको समझने के लिए इसके साथ मैं जो इतना खेलता हूँ यह जो मुझे हो रहा है यह फिल्म तो मुझे एक बहुत बड़ी गौट सेंड ऑपरचुनिटी लगती कि महले की रौनक गलियां हैं जैसे खिलने की जित पर कलियां हैं जैसे मुठी में माशम के जैसे हवाई हैं यह हैं बुजुर्गो के दिल की दौाई हैं खोना जाएं यह तारे जमी पर तो जो जो मुझे एहसास हो रहा था उसवक्व वो मैं लिख सकता था उस उस कीत के माधएम से उन कीतों के माधएम से हम जैसे देखें यह जहां है वैसा ही सो बच्चों की कलपना यह होती हो पेड़ उनको लेकिया हम लोग इसलिए कविता की जरूरत है हम अब एक ग्लास को देखते हैं तो हम यह तै कर चुके होते हैं कि हम एक ग्लास देख रहे हैं जब हम एक पेड़ को देख रहे होते हैं तो हम तै कर चुके हैं कि हम पेड़ देख रहे हैं लेकिन आप एक बच्चे की आँख से देखें तो बच्चा उसको ऐसे पूरी तरह से देखता है ऐसे कि कभी पहले कभी देखा नहीं पहली बार हो देख रहा है हम लोग तय कर लेते हैं पहले से preconceived होते हैं हर चीज के बारे में कि मैं क्या देखने जा रहा हूँ और वो जो होता है उसे jaded eye कहते है वो jaded eye है कविता जो है आपको उसी चीज़ को देखे जो कुछ रचा जाना है वो रचा जा चुका है Almighty has created everything जो भी कुदरत को माने आप इश्वर को माने या जो भी जो भी रचा जाना था वो रचा जा चुका है वो नदी बैती है मैं नदी का रचाईता नहीं हूँ मैं सिर्फ वेंटेज पॉइंट लेके आता हूँ एक कभी जो है वो एक vantage point लेके आता है कि मैंने इस नदी को जिस तट पर बैठ कर देखा जिस चटान के ओपर खड़े कर देखा वो कभी नहीं देखा गया था पहले इसलिए वो नया है लेकिन नदी मैंने नहीं बनाई मैंने सिर्फ उसको देखने की द्रिष्टी जिसे आप काव्यो द्रिष्टी कहते हैं वो आप